नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है दजनता इस्ट्रोबिच पर और अब हम पहुँचे हैं राची के सबसे सुन्दर पहाड़ियों में एक मारासिली पहाड़। आप देख सकते हैं घरी वादियों के बीच यह चटान आपको काफी आकरसित करता है बता दे कि इस पहाड़ को ही मारासिली पहाड़ के नाम से जाना जाता है और इस पहाड़ को देखने के लिए दूर दराज से लोग राजधानी राची से लगभग 18 किलोमीटर दूर उलिय जातू इलाके में आते हैं देख सकते हैं जो स्क्रीन पर आपको तस्वीर दिखाई पड़ रही है वह भगवान सिव और भगवान हनुमान की प्रतीमा का एक मंदिर है इसके अलावा बगल में जो आपको स्क्रीन पर फिलाल दिखाई पड़ रही है एक कुटिया है जिस प पहाड के उपर एक बरगत पेढ़ है और साथ ही कई बच्चे जो है यहां खेलने आते हैं मानता यहां है कि यहां तीन जलकुम्भिया है और यहां तीन जलकुम्भिया जो है गरमी के मौसम में भी नहीं सोकती है साथ ही जो जलकूंभिया है वहां और उसका पानी जो है वहां सालो भर गर्म होता है इसलिए गर्म होता है क्योंकि चटान जो है इतनी गर्म हो जाती है क्योंकि जिसके कारण यह जो चटान की जो गर्मी है वह स्वालू भर सांत नहीं होती है पहला जलकुम्भी आपको दिखा दें यहां पहला जलकुम्भी है जो आपके सामने स्क्रीन पर है और आप देख सकते हैं यहां जो है इस जलकुम्भी के अंदर कई तरह की मचलियां है और इसके अलाबा साप है हालाकि इस जलकुम्भी में अब कई लोगों ने गंदगी फेक दी है जिसके कारण काफी इसका पानी जो है गंदा हो चुका है दूर आपको दिखाते हैं घनी वादियां है और इन वादियों के बीच छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं मनुरंजन के लिए यहां घूमने आए हैं अपने परिवार के साथ और बता दे कि कुछ दिनों बाद 15 अगस्त आने को है लगभग और उस दौरान इस मारसेली पहाड पर बड़ी संख्या में सहलानी यहां जुटते हैं और यहां पर अपना समय व्यतित करते हैं लोगों को अच्छा लगता है इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि यह पहाड काफी आकरसित करता है लोगों को और साथ ही इस पहाड पर चहड़कर नीचे का जो दिरिश है वहां काफी अदभूत है देख सकते हैं चटान के बीचों बीच कईद परकार की अब जो है यहां पर मंदिर का निर्मान कराये गया या सारी मंदिरे जो है वह फिलाल लोगों के लिए कहीं न कहीं मुख्य आकरसन का केंदर भी बना हुआ है सबसे मुख्य जो मंदिर है वह स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है या भगवान सीव की मंदिर है मानेतना यह है कि मारा सिल्ली जो नाम रखा गया है वह भगवान के भगवान सीव के नाम से ही रखा गया है राजधानी राची से लगवग 18 किनोमेटर दूर यह पहाड काफी सुन्दर है इसके चारों और जो घनी हरी वादियां है और यह वादियां वादियों से बहती हवाएं जो हैं लोगों के लिए काफी फाइदे मंद है आसपास के जो लोग है नामकुम के और उलियातू के जो लोग है वा लोगों का कहना है कि सुभा अगर इस पहाड पर जो लोग मौर्निंग वाक करने आते हैं कई लोग यहां पर समय बिताने आते हैं उनका स्वास्त जो है अन्न लोगों के स्वास्त से अधिक बहतर होता है यहां द्रिश है आपके स्किन पर दिखाई पड़ रहा है और यहां अद्भुत द्रिश है बता दे कि यहां पहला जलकुंभी है और दूसरा जलकुंभी आपको हम दिखाते हैं जो कभी सूकता नहीं है यहां इस पर कई लोगों ने रिसर्च भी किया है और इसके बाद यहा कवी सूकता नहीं है, इसकी घेराबंदी की गई है, आप देख सकते हैं, इससे अंदाजा लगा जा सकता है कि यहां, काफी पुराना हाँ और मानेता पराप्त है। मानेता यहीं रहा है हमेशा से ही कि भगवान सिव के जितनी भी मूर्तियां है वह कहीं जो मंदिर है और जितनी भी जगे जो अतिव कह सकते हैं कि दिवयस्थल है वह दिवयस्थल कहीं न कहीं भगवान सिव के जो दिवयस्थल है वह भगमा पारवती के बिना कहीं न कहीं करते हैं और से यहां पर समय बिताना लोग के लिए सबसे अच्छा अनुभाव है यहां से जो दृष्ष आपको दिखाई पड़ रहा है वहां भी दृष्ष काफी सुन्दर है मनुरंदिस और इस दृष्ष के बीच लोग अपना समय बिता रहे हैं अब लोग के लिए यह ज लोडने की प्रियास में जुटे हुए रहें लेकिन अस्थानिये लोगों ने इसे रोका और रोकने के बाद अब फिलहाल यह जो है मारसली पहाड कहीं न कहीं प्रियटनस्तर के रूप में जाना जाने लगा है लोग के रोजगार का यह जो है अच्छा साधन बन चुका है यह आखरी द्रिश्च आपको दिखा दें कि यहीं है वह जलकूंब है जहाँ पहरा जलकूंब है जहाँ कभी भी जो पानी है वह नहीं सोकता है वीडियो के अंत में आपके लिए एक मैसेज छोड़ा जाता हूं कि इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें क्योंकि हम अच्छी वीडियो आप तक पहुचा सकें, जानकारी आप तक पहुचा सकें, ताकि आप भी घर बैठें, अच्छी चीजे देख पाएं, और साथ ही इस जगह पे अगर आप घूमना चाहते हैं, तो जरूर आएं, क्योंकि यह दिव अस्थल काफी सुन्दर है, का काफी अच्छा लगेगा, सुक्रिया, नमस्कार, जोहार